नमस्कार स्वागत आपका ताल ठुक के देख शाम के पांच बच चुके हैं मैं हूँ आपके साथ रोहिट सर्दाना और आज मैं पहुंच चुका हूँ आयोध्या जी हाँ आयोध्या जिसकी एहमियत सिर्फ उत्तर प्रदेश में नहीं है बलकि केंद्र का चुनाव भी इसी आयोध्या के नाम पर भगवान राम के नाम पर लड़ा भी जाता है जीता भी जाता है और उसके नाम पर सरकारें भी बनाई जाती है तो आज शाम 7.55 मिनट पर इसी आयोध्या की बढला धर्मशाला से आप देखेंगे हमारे साथ वोटों की बारात बहस लाइव जिसमें नेता होंगे, जनता होगी और नेताओं से जनता के सीधे सवाल होगी। तो आप भी अगर आयुद्धा में रहते हैं, इस कारिक्टम में हिस्सा लेना चाहते हैं, तो साड़े छे बजे के आसपास इस बिडला धर्मशाला परिसर में पहुंच जाएं। अब वक्त है ताल ठोक के आज की बड़ी बहस का, और आज की बहस किस बात पर है, इसको एक शेर से बहतर नहीं समझाया जा सकता, जिसके शब्दों में थोड़ा सा हेर फिर हमने करता। कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूँ ही कोई गटबंदन नहीं हुआ करता। उनके परिवार में जगड़ा नहीं हुआ होता, तो कॉंग्रेस से समाजवादी पार्टी का गटबंदन करने की नौबत भी नहीं आती है। यानि कि वो ये कह रहे हैं कि उत्तरपदेश में समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस का गटबंदन मजबूरी का गटबंदन है। क्यों ना माना जाए। अकिलेश यादव की दलील है कि समय और परिस्तितियां ऐसी थी कि गटबंदन करना पड़ा। तो ऐसे में सवाल ये भी बनता है कि अगर चुनाव के बाद परिस्तितियां बदल गई तो क्या आप गटबंदन तोड़ देंगे। आपको जितनी सीटों की उम्मीद है उससे ज्यादा मिल गई या परियाप्त मिल गई कि आप अकेले सरकार चला सकें तो आप गटबंदन तोड़ देंगे। और साथी साथ सवाल ये भी है कि अगर ये गटबंदन मजबूरी तो फिर यूपी को ये साथ पसंद कैसे आएगा। यहां आपको ये जानना भी जरूरी है कि उत्तर पदेश में गटबंदन होने के बावजूद 17 सीटें ऐसी हैं जहां कॉंग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी के उमीदवार एक दूसरे के सामने ताल ठोक रहे हैं मैदान में कड़े होकर। तो क्या ये मान लिया जाए कि गटबंदन तो हुआ लेकिन गटबंदन को लेकर दोनों ही पार्टियां इमानदार नहीं हैं। ताल ठोक के आज की बहस इनी सवालों का। मैंने शुरू में ही कहा कि गटबंदर एक खास समय और परिस्तितियों में हुआ। अगर ये चीजें नहीं होती और कुछ राजनीतिक पैसले ना लिये जाते तो ये गटबंदन नहीं होता। परिवार में ऐसी लोगोंने कुछ गलत भ्रहंतियां फैलाई हैं। जबकि देखे मैंने हमेशा हमने मुख्मंति का हमेसा सयोग किया। मैंने हमेशा नेता जी की वाद को माना। मुख्मंती के किसी भी आदेश को मैंने टाला नहीं है। तो अब रहंतियों का तो जो फेलाई हैं तो वो तो मुक्मंती की जुम्यदारी है परवार के विवाद को सुल्जाने की जुम्यदारी तो नेताजी की और मुक्मंती की थी ये बैठ के सुल्जा लेना चाहिए था और मेरा पूरा उसमें सयोग था मुक्मंती से हमेजा मैंने संपर के रख था तो क्या बताते हैं कि हमें विरासत में कुछ नहीं मिला जिन पे जादे भरुसा किया उन्होंने हमें और नेता जी को लडा दिया पता नहीं वो राजनीत थी के स्वार था ये बात समझ में नहीं आई पुझे नेता जी और मुकमनती और जो भी परबार के लोग है कलने तो मुझे कोई आत्राज नहीं मैं उनके साथ हूँ मैं नेता जी के साथ हूँ नेता जी का जो भी आदेश होगा मैं उनके साथ हूँ कारेस के जहां पर चाजिये हैं वहां मुझे नहीं जाना है और जो हमारे लोग हैं अगर मुझे बलाएंगे और हमारी पाठी कादेश होगा और नेता जी कादेश होगा तो उसे जरूर हम मानेंगे मैं कहूंगा एक पपू और एक बब्बू ये दोनों की जोड़ी एक दूसरे पर विश्वास भी नहीं कर रही आज उनका इंटर्वू छपा है करेंग हमारा तो मजबूरी का समझोता है अरे मजबूरी का समझोता है तो इस मजबूरी में उत्तर प्रदेश की जनता आपके स क्यों खड़ी हो मजबूर तो थे वो परिवारिक रिष्टों में लेकिन सोच समझ कर उन्होंने सही संग पकड़ा तो इनहा लात तुम हैं बिल्कुल सही किया औरने जब परिवारमें ही अमर सिंह जी हैं तो क्या करें बिचार अजिए जोड़तोड से समाझवादी पाटी कोई भला होने वाला नहीं है ना अकलेश यादो जी का भला होने वाला है इस बात इसपस्ट हो गई है कि ये जुगाल की जोड़ तोड किसी भी रूप में सत्ता पाने के लिए थी लेकिन उत्तरप्रदेश की जनता ने उनकी सत्ता से बेदखली का बैन बाजा बजा दिया है ताल ठोक के आज का पहला सवाल क्या उत्तरप्रदेश में समाजवादी पार्टी के लिए मजबूरी का नाम कॉंग्रेस पार्टी है दूसरा सवाल मुख्यमंत्री अखलेश की मजबूरी के नाम यूपी का विकास कॉर्बान क्यों हो तीसरा सवाल यूपी में ये साथ पसंद है का नारा दिखावा है मुख्यमंत्री अखलेश को तो कॉंग्रेस नहीं परिवार पसंद है चौथा सवाल क्या समाजवारी कॉंग्रिस का साथ सिर्फ चुनावी है और तार ठोक के आज का पाँचवा सवाल यूपी चुनाव के बाद क्या परिस्तित्या हुई तो गड़बंदन तूट भी सकता है यानि चुनाव बाद अकेले अखलेश, अकेले राहुल तो आपको बता दें के तार ठोक के आज हमारे साथ बात करने के लिए कौन-कौन से खास महमान है हमारे साथ पवन खेड़ा हैं जो कॉंग्रिस पार्टी के प्रवक्ता है करीब 15 साल तक वो दिल्ली की पूर मुख्यमंतरी शीला दिक्षित के राजनीतिक सचेव और सलाकार रहे है और आपको बता दें के लंबे समय से कौंग्रेस के उन रणनीती कारों में गिने जाते हैं के पर्दे के पीछे रहकर पार्टी के लिए बड़े काम करते रहें स्वागत है पवन खेड़ा आपका आज पहली बार शायद ताल ठोके कारकम में आप आ रहे हैं सुधान शुत्रिवेधी हमारे साथ हैं वो बीजेपी के प्रवक्ता हैं मैकैनिकल इंजिनिरिंग में पीएसडी उन्होंने किया है और ग्रेमंत्री राजनाथ सिंग के वो राजनीतिक सलाकार है स्वागत है सुधान शुत्रिवेधी आपका जुही सिंग हमारे साथ हैं, वो समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता हैं, अक्सर आप उनको ताल्ठोक के कारकम में देखते हैं, पार्टी का पक्ष रखते हुए, वैसे आपको बता दें कि यूपी स्टेट कमिशन फॉर प्रोटेक्शन आफ शायल्ड राइट्स की वो चे टेकनिक में वो आर्किटेक्शर डेपार्टमेंट के एचोडी रहे हैं, और फिलहाल आर्किटेक्शर की सलाह देते हैं, कंसल्टन्ट हैं, स्वागत है आप सब का आज ताल्ठोक के कारकम में, लेकिन हम सवाल-जवाब का सिलसिला शुरू करें, उसके पहले आते हैं, उसके बाद इस बात का मतलब तलाश है। तो सुना आपने अखिलेश यादव का बयान, जुही सिंग जी सबसे पहले मैं आप इसे पूछना चाहता हूँ, शुरू करें उससे पहले सबको बता दें, डेड़ मिनट का समय आपको मिलेगा, पहले सवाल के जवाब के लिए, उस वक्क काउंड़ाउन चलता रहेगा, और डेड़ मिनट का समय पूरा हो जाने के बाद, आपकी आवाज स्वताय बंद हो जाएगी, और जब ये पहला राउंड सब के साथ पूरा हो जाएगा, उसके बाद हम बज़र हटा देंगे, आप सब अपनी अपनी बात खुल के रख सकेंगे, एक दूर से से क्रॉस बूरी में किया था? काम बोलता है और बड़े दिल से चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए बार-बार मुक्ही मंत्री कहते हैं, कि हमने बहुत सारी सीटें कॉंग्रेस को दे दी, कॉंग्रेस उसको जीते, हमारा सहयोगी दल है, गडबंदन एक जिम्मदारी भी होता है, आज के दिल में भाजपा को देखें, बहुत करी 42 पार्टियों के ये भाजपा तो हैं नी, NDA हैं, 42 पार्टि का इनका गडबंदन है, आशाई ये जिम्मदारी से गडबंदन निवाते होगी, कहीं कहीं इनका गडबंदन तूट भी जाता है, हमारे माने मुक्ही मंत्री ने ये जिम्मदारी सभा ल ये बातचीत की प्रक्रिया हो सकती है, लेकिन जुनावक पर इसमेर रेलेवन से ये मुझे बहुत समझ में नहीं आ रहा है, बुंदेल खंड का का माज़ूर जिक्र मैं आज इसलिए कर रही हो क्योंकि बुंदेल खंड हमारे लिए बहुत नहीं अलाका है, हुम, हुम, हु का मैं आपको बता सकता हूं कि कॉंग्रेस के बारे में समाजवादी क्या सोचते हैं वो महसूस करते हैं कि कॉंग्रेस जब सबसे कमजोर है तो वो समाजवादियों को अपने सबसे आप एक बात में समझ नहीं पारा, जब से ये गटबंदन हुआ है, तब से मोधी जी और उनकी पार्टी के सरदर्द बन गया है, मीडिया के एक सेक्षन का पेट दर्द बन गया है, और बसपा का दिल में दर्द होने लग गया है, ये हमारे गटबंदन से तमाम राजनेतिक पार्टीयों और कुछ मीडिया के लोगों में ये दर्द क्यों है, ये इतना आप लोग बॉखलाये हुए क्यों है, कि उनकी हर बात को मोड तोड़के पेश किया जा रहा है कि अखिलेश जी मजबूरी, अरे भाई, मजबूरी भी तो क्या बुराई है, उन्होंने स्वैम ओनेस्टली आके बता दिया, उन्होंने एक लाइन और बोली, जो आप लोग सब मिस कर गए, कि तमाम एक कॉंग्रेश ही एक परिवार था, ये सब कॉंग्रेश परिवार के ही सदस्य थे, उस परिवार की आप बात नहीं कर रहें, आप बात कर रहें, क्योंकि अखिलेश जी की अपने परिवार में जगड़ा हुआ, इसलिए कॉंग्रेश से उन्होंने हाथ मिला है, अरे साब उन्होंने तो ये भी कहा कि कॉंग्रेश के ही परिवार के सब हिस्सा थे, एक वक्त था जब कॉंग्रेश ही एक पार्टी थी, जो तमाम पार्टिया निकल कर आई हैं, वो कॉंग्रेश से ही निकल कर आई हैं, उन्होंने ये भी तो कहा, ये आप क्यों नहीं बोल रहे हैं, और रही बात, आपर्चनिजम की अवसरवादिता की, तो सबसे बड़ी अवसरवादिता, तो हमने कश्मीर में देखी, लड़ नहीं आपा रहा है इनके, क्योंकि आपने जन्ता से एक दुसरे को गाली देकर वोट लिये थे, और अब एक दिश्रे से हाथ मिला लिया जन्ता, ठीक सर, डेड़ मिनट हो गया सर, डेड़ मिनट हो गया सर, आप करें कि ये एक अड़बंदन कर सकते हैं, तो हम क्यों नहीं आपके पेट में दर्ध हो रहा है क्या गड़बंदन से? आप दिखाई पड़ रहा है, ये विवश्टा का गठबंदन है, पराजय की भय से आकरांत होने वाला गठबंदन है, इसके लिए वही एक लाइन कहीं जा सकती है, कि न तुम्हें कोई और न मुझे कोई ठाओर, इसलिए मिलके एक हो गए, जहां तक बुंदेल खंड की ब से बढ़कर सामप्रदाइकता को मुद्दा बनाना ही, इन्हों ने वह शुरू किया, जब इन्हों ने या गठबंदन बनाया, और दूसरी बात में कहना चाहूंगा, कि ये लोग तो हमेशा साथ रहे, कौन सी नई बात है, जब केंदर में यूपीए की सरकार्ती तब क्या समाजवादी पार्टी का समर्थन नहीं था, क्या मुलायम सिंगी नूकले डील के उपर कॉंग्रेस को समर्थन देने के लिए नहीं गए थे, क्या जब लोग लेखा समीत की संसद में रिपोर्ट आई थी, टूजी घोटाले पे कॉंग्रेस को बचाना था, तो सपा और बस बचाने आई, जब कॉंग्रेस बेहाल होने की सर, डेड मिनिट हो गया, ठीक, डेड मिनिट हो गया सुदान्शु जी, समय पूरा हो गया, वापस आउंगा, जीतें तृत पार्टी जी, आप भी बता दीजिए, क्यों नहीं ने का, बीएस पी को भी पेट में दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, दिक्कत हो रही है, परिशानी हो रही है जनता को, भहिए अगर इतना ही प्यार और इतना ही मुहबत था, गटबंधन करने का इतना शौक था, तो इक गटबंधन छे महने पहले, आठ महने पहले होना चाहिए था ना, कॉंग्रेस के जो बड़े नेता है मानी सोनिया जी और इनके अपने अखलेश जी के जो मानी पिता जी है मुलायम सिंगी यह हर वक्त आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाते रहे हमेशा लड़ते रहे केंद में हमेशा इनकी लड़ाई होती रही एक ने कभी दूसरे को प्रधान मंतरी बन्य ने दिया दू रुपी की जनता को या आप ना समझ समझते हैं बेकूफ समझते हैं कल तक राहुल गांदी जी अकलेश को पानी पी कर गाली देते थे एक अपना 75 साल की बज़र्ग महिला को अपना मुक्वंत्री नोंने प्रोजेट कर दिया था ना इनके बीट में कोई common minimum प्रोग्राम है यह बस यह कोई मधूर मिलन नहीं है यह मजबूरी का मिलन है। सब tussen इस पारे इस बाशा से अब लोग निकलते ही रहते हैं लोग लोग निकलने Бॉरे का मतलब नहीं है कि आ Bei Бुरे हो तो आपका तो भाजपा के साथ पुराना रिष्टा रहा है आपका तो भाजपा के साथ कई बार रिष्टा हुआ है हो सकता है अगर खेर मौका आएगा नहीं लेकिन मौका आते ही हमें मालूम है आप लोग कहा जाएंगे हमें तो ये भी मालूम है कि माउस अदर से भाजपा ने मुखतार अंसारी साब के खिलाफ कोई कैंडिडेटी नहीं दिया है तो हमें तो इस सब दिख रहा है दूर से हम इंजॉय कर रहे हैं हमें यह की राजनिती आती है विकास की राजनिती यह पहली बार ऐसा हुआ है कि दो बड़े युवानेता इखटे दो बड़े दलों के नहीं आता इनको कबरिस्तान आता है शमशान आता है रोजी रोटी नहीं आता रोजगार नहीं आता इनको बिजली पानी सड़क की बात करनी नहीं आती यह इसी तरह की लफवाजी में अपनी राजनिती करना चाहते है हम लोग एक नई राजनिती सामने लाए है जनता सामन खेडा जी से कहना चाहूंगा कि जो आप पुराने कठ बंदल की बात करते थे वो तो अपनी चाहे भाई अभी तो पिछले हाल के वर्षों में दस साल तक बहुजन समाज पार्टी का भी आपने समर्थन लेके रखाता राश्पति मुझे को हाल में संपन राज्य सभा के चुनओं में उत्तर प्रदेश में सपा बस्पा ने आपका समर्थन किया है वाई कफिल सिबल जी कैसे चुनके गए है और यहीं नहीं किया है उत्तरा खंड और मद्य प्रदेश में भी किया है और तो और राहुल गांधी और अखिलेश यादव की जॉइंट प्रेस कांफरेंस में राहुल गांधी ने अखिलेश की उपस्पा के खिलाफ कुछ नहीं बोला बलकि बस्पा की इंडिरेक्टी पर संसा तक कर दी वाई तो यह सब को समझ में नहीं आ रहा है क्या कि हकीकत में कौन किस के साथ बिलने के लिए कब तयार है जब जब बात आएगी बस्पा के अलोचरा नहीं की और तारीफ की तो बड़ी बात नहीं थी तो फिर वहन आप की है सुधानशु जी रक्षा बंदन आप बन आते हैं अगर राहूल गानी का बस्पा को क्रिट्साइज करना संसकार का पूदी कहते हैं सुधानशु जी वो तो बुआ जी कहते हैं जब तक मायावदी जी ने मना नहीं किर दे हैं वो बुआ ही कहते हैं और हाथियों को कि उपर पैसा जो नश्ट्व है उसकी बात करते हैं आप रक्षा बंदन मनाईए और प्राब्लम आपके साथ यह है कि आप लोग इतने कायर हैं कि खुल कर भी अपनी बहन का कामना नहीं कर रहे हैं बहन ने अगर रापी बात हो गई तो खुल कर रही है प्राब्लम आपके साथ आपके साथ खुल कर गर बंदन कर रहे हैं प्राब्लम आपके साथ खुल कर रहे हैं सुदान्चु जी प्लीज मेरा एक सवाल है आप से मेरा सवाल है कि यह कायरता है ठीक है हमने मान लिया कि हो सकता है इनके परदे के पीछे किया हो यह रिजल्ट का इंतजार करते हूं बाद में आएंगे देखा जाएगा तब क्या करना है उस समय कॉल ले लिया जाएगा लेकिन ये कौन सी बाहदूरी है कि आप गठबंदन भी कर लें और फिर गाहे बगाहे जगह जगह पर ये भी बताते फिरें कि हम तो मजबूरी में कर रहे थे हमें जरूत नहीं थी ये त अख़वार का इंटर्वू सा प्रश्न पूछा गया मुख्यमंत्री ने परिस्तिती बताई इसमें गडबंदन हुआ था कॉमन मिनमम प्रोग्राम लागू होगा मजबूत गडबंदन होगा और जिम्मदारी का गडबंदन होगा मानिये मुख्यमंत्री ने कुछ सोच सिंबल ना पहुंचना और यह मिस्ट काल वाली विशाल पार्टी ने वहां से बस्तराइब तो यह आप भी जानती हैं कितने दिन कॉंग्रेस पार्टी को नाक रगड़नी पड़ी की सो तक आजाएं आपकी पार्टी के नेता कितनी सीट पर उनको लाने के लिए खड़े गटबंदन का फैसला कितने दिन में हुआ आप अच्छे से जानती है रोई जी गटबंदन का फैसला हमेशा एक गिवन टेक का होता है और पार्टी चाहती उसको ज्यादा सीटे मिले और यह नेगोशियेशन होते हैं इनका घडबंदन भाजपा का क्यों टूर गया महाराश्टरा में इनका घडबंदन अपना दल से क्यों कठिनाई में तो इतनी कायरता ना दिखाए सामने आकर जनता को बताएं कि अगर हमें इतनी सीटे मिलेंगी तो हम मिलकर साथ सरकार बनाएंगे पहले कर चुके हैं अब आपने सवाल उठाया आपने सवाल उठाया उसका जवाब त्रिपाटी जी से ले रहा हूं लेकिन एक चीज जो आपने कहीं कि गठबंदन गिवन टेक का गठबंदन होता है तो पवन खेडा सहाब गठबंदन की राजनीती को आप उस समय से देख सकती हैं लेकिन क्या उसमें किसी पार्टी का सम्मान दाव पर रखा जाता है जैसे उत्तर प्रदेश में ऐसा लग रहा है कि कॉंग्रेस सम्मान दाव पर रखके चुनाव लड़ रही है समाजवादी पार्टी के साथ वरना खिले श्यादेव यह क्यों कहते कि कॉंग्रेस जब कमजोर सिती में तो उसको समाजवादी के लावा किसी का साथ नहीं दिखेगा देखे साहब उत्तर प्रदेश के चुनाव में जिसको जो दाव पे लगाना हो लगा लेना चाहिए क्योंकि जिस तरह की ताक्तों के खिलाफ हम लड़ रहे हैं उन ताक्तों को रोकने के लिए तमाम अपने जो भी है हमारे पास हमें उसको दाव पे लगाने को हम तैयार हैं अखिलेश जी ने भी अपना सब कुछ दाव पे लगाया और हमने भी अपना सब कुछ दाव पे लगाया ये लड़ाई ही दाउं की है और इसमें अगर शर्मनाना है, डरना है, घबराना है जैसा कि जुही जी ने अभी बोला कि अगर कायर हैं इतने कि आप सामने आकर नहीं खुल करने हाथ मिला पारे तो हम उस तरह हैं कि परंपरा के लोग नहीं है हमें जो करना है हम खुल कर करते हैं और सारा दावंपे लगा के करते हैं हमें इन ताक्तों को हराना है 2019 की तयारी आज से ही हमने कर दी है आज जो इन्हें जवाब मिलेगा इसकी गूँज 2019 में सुनाई देगी सर ठीक है आप 2019 की तयारी कर रहे हैं लेकिन आप कह रहे हैं हिजदत दाव पे लगा के तैयारी कर रहे हैं सर और आप कह रहे हैं हम कुछ भी दाव पे लगाने को तैयार हैं सब कुछ दाव पर लगाने को तयार अगर नहीं हो अगर हम सब कुछ दाव पर ही नहीं लगा सकते तो क्या लड़ने जाएंगे साथ सराथ, 2019 में अखिलेश यादम को पि-म केंड़ेट लेके चलेगे किया या राहूल गांदी को लेके चलेगे और आगे आगे देखिये होता है क्या आप भी जाएंगे लगाना तो सिखे हुज़ूर हमने तो सब कुछ दाव पर लगा है तो किसी कारण से लगा है उसमें कॉंगरेस पार्टी की क्या स्थिती है सर आप अच्छे से जानते है दूसरा शीला दिक्षिद जी के आप इतने खरीबी रहें शीला दिक्षिद जी मुख्यमति केंड़िक अनल को भाजपा की क्या सिती करदी भाजपा की इस गड़बंदने क्या सिती करदी हम उस पर बात कर रहे है आप 2019 में राहुल जी के साथ ये भुगतने के लिए तयार है कि आप उनको पीम इन वेटिंग रखें और बात में आज आज आप लोग जो बीजबोने की चेश्टा कर रहे हैं उसमें हम किसी ट्रैप में आने वाले न हमें न जुही जी हैं हम लोग भी पुराने खिलाड़ी हैं साथ रोहिद जी हम भी कोई आज केकल के नहीं है तो इस तरह की बाते हम सुनते रहेंगे उसकी चिंता मत कीज़े आप अभी 2019 की आज अभी मत बीजबोई है अच्छे जानते हैं सर तो आप और रही बात रोहिद भाई बिहार की तो बिहार में हमारा क्या होगा वो तो हम देख लेंगे भाजपा के साथ हमने क्या किया वो देखिए और वही उससे दर प्रदेश में होने वाला है ठीक है सर ठीक है सुदानची त्रिवेदी आप कुछ कहना चाहरे हैं बोल लीजे फिर त्रिपाठी जी आपके पास आनो बोली सुदानची जी लेक्टेश पामनखेडा जी ने बहुत अच्छी बात अनजाने में कह दी कि यह पुराने खिलाड़ी हैं मजे हुए खिलाड़ी हैं बिल्कुस सही बात है जिए शीला जी के साथ रहे हैं बताएगे कभी शीला जी के मूँसे ऐसी बात फिसल गई जैसी अकिलेश जी के मुझे से निकल गई हो फिर आब आपको कहना पड़ा नहीं वो तो इंटर्वियू था इसका मीनिंग यह था यही होता है मैच्छोर और परिपक्पो और अनुभवी लीडर्शिप होने का और यदि अनुभव हीन प्रतिक्रियावादी लीडर्शिप हो सब्सक्राइब नहीं करता मेरा विक्रप्याबात सुन लिए आज हकीकत यह है रोई जी कि हो गया है गटबंधन पर मन भी कसमसाए कहा भी न जाए चुप रहा भी न जाए यह इनकी एक हकीकत हो गए और हकीकत उसमें यह भी देखिए अमेटी में दोनों लड़ रहे हैं य जातो आप उनका सम्मान करिया मेटी के ग्रह राए ग्रह छेत रहे हैं उसमें छोड़ दी जिए मगर गायत्री प्रजापती के लिए अखिलेश यादोजी स्टैंड लेकर अपने गडवंदन सायोगी के गड़ में चुनाव लड़वा रहे हैं क्या अपने आप में इतना ह जी जी मैं पवर्ण केला इसे कहना जाता हूं आप यह बिल्कुल ना बता हैं कि आप इस खेल के बहुत बड़े खिलाडी हैं खुरी दुनिया जानती है कि कॉंग्रेस के लोग बहुत बड़े किलाडी हैं और यह जो आपने खेल अभी खेला है इसमें आप सफर नहीं आना है इस बात को उन्हों आपने इंटर्विव में कहा है कि वेंडिक कॉंग्रेस वीकेस्ट बैं दें वाइंड समाजवाधी पार्टी दि क्लोजेस्ट तो जो बनी रहेगी तो यह कांग्रेस की वीक्नेस पर ही होगी कांग्रेस वहां कभी राइस नहीं कर पाएगी 28 बनाएंगे कितना खेल केलेंगे आपने कहा था जब आपका मुखमंत्री यहां मानी शीरा जी प्रोजेट की गई थी कॉंग्रेस तरफ से की गई थी कि नहीं तो कहा था दस परसेंट ब्राहमलों के लिए आप आरक्षन देंगे कि आपके किसी कॉम्मन मिल्मन प्रोगाम में यह बात है कि नहीं है यह वो खतम हो गया ब्राहमल मुखमंत्री गया और ब्राहमलों का जो आपने एक शगूफा एक लॉली पॉप दिया था वह भी दाजिट स्टेंड और लॉट लॉट है जीड़ा जी रोहित जी मैं जवाल के साथ साथ मेरा भी एक सवाल है सर आपने हा इसका मेन्यू डिसाइड कर रहे हैं अभी से जबकि इसकी गैरंटी आप दे नहीं पाएंगे शायद अभी कि अगर इसी 2017 के चुनाव में अखिलेश यादव के अपनी पार्टी को पर्याप सीटे मिल गई तो इस गढ़बंदन का क्या होगा मुझे एक बात बताईए पहले तो मैं त्रिपाठी जी की बात का जवाब देना चाहता हूँ कि ये जो बात कर रहे हैं फिर वही बात कर रहे हैं पुरानी बातें कर रहे हैं अगर हमारे किसी ओफिशल ओफिशल प्लाटफोर्म से कॉंग्रेस ने अगर यह ऐसा कोई टिपणी कियो आप मुझे अभी बताईए मेरा यह चैलेंज है आपको प्रही बात आपकी आफिचल आफिचल आपको जो सूर करता है उसको आफिचल करते हैं जो आपको नहीं सूर करता है उसको आफिचल करते हैं हमारी एक ही common program हमारा है एक common program है जिसमें BSP को भी सामिल हो जाना चाहिए था पता नहीं क्यों नहीं हुए हमें भाजपा को हराना है हमें भाजपा को रोगना है हमें भाजपा को रोगना है हमें भाजपा के और इनके जो कायर पार्टर्स है तो BSP जो उनके कायर पार्टर्स है प्लीज एक मिनट के लिए रुख जाएए खेडा जी आप ये कह रहे हैं कि हमें किसी भी कीमत पर भारतिय जनता पार्टी को आने से रोकना था सर आप बातें कर रहे हैं कि हम विकास करने के लिए सरकार लाना चाते हैं और टीमा पनाते हैं मोधिरों को प्रत्यों की तखिर जाएगा तीन साल में आपने हिंदोस्तान के आलत देख ली कौन सा विकास आ गया है जरह मुझे बता दीजिए लोग दर-दर भटक रहे हैं अच विकास लाएंगे तभी आपको भी सपोर्ट दिया है वहाँ केंद्र में आपने सपोर्ट लिया है अब आप भटक गए हैं अब आप नहीं भटके थे अब भटक गए हैं तो हम कह रहे हैं आपको आप भटक गए हैं काम निकल जाने के बाद कांगरेस ऐसे ट्रीट करती हैं एक कांगरेस वेद इतना मोटा इधिहास है सुदान चुत्रिविदी आप कुछ कहना चाना है हाथ उठाए देड़ें बोलिए आपको हमारे इतिहास की आरे साब अभी तो आगे भविश्य देखिए हमारा भविष्य भी बहुत उज्वल है थीक थीक पवंजी दिखाई पड़ड़ा इतियास से लेके भविष्य तक अम मैं पवंजी की एक बात का तथ्यात्म को उत्तर देना चाहता हूँ उन्होंने का हमारे किसी लीडर में अगर कभी कोई बात किसी संपरदाई समाज का नाम लेके संपरदाई बात दे याद देना चाहता हूँ संपरदेश मुझा मंत्री ने बोला अरे बहया बहया मुझे बोलेने दीजे ना आप अब जब बोलते हैं तो मैं बिलकुश शांती से कहता हूँ अब आपको जो मैं याद दिना रहा हूं तो प्रफिया सुन रहे हैं तो आपकी यूपीएवन सरकार में ततकारीन रक्षा मंत्री ने सदन के पटल पर बोला ये मैं आपको एक याद दिलाना चाहता था से आप तो सेना तक को क्रडिट नहीं देते हैं और दूसरी बात आपने एक यू में पचास पुश्यत आरक्षण दे दिया बतब दलितों का रक्षण काट दिया पिछोडों का रक्षण काट दिया और मुसल्मानों को पचास पुश्यत आरक्षण दे दिया आपने तो करके दिखाए मैंने चार फैक्ट आपके साथ प्रवक्ताओं को जो राजनीतिक पार्टियों से आते हैं खास तोर पर एक चीज और बताना चाहते हैं वो यह कि हमने कारेक्टरियम की शुरुआत में महमान के परिच्चे के साथ-साथ उसकी क्वालिफिकेशन बताना शुरू किया इसलिए ताकि जनता को यह पता लगे कि जो आदमी उनके सामने बात रख रहा है वो कितना पढ़ा लिखा है कितना सब है और कितने अच्छे तरीके से अपनी बात रख सकता है तो हम उमीद करते हैं कि सब अपने अपने समय का ध्यान रखते हुए अपने अपने वक्त में बोलें अपनी बात रखें तो बैतर होगा सब को सुनाई देगा समझ में आएगा इसी के लिए हमने घड़ी का सिस्टम भी लगा दिया अगर हमारे प्रवक्ता मेमान चाहें तो हम पूरा कारेक्रम उसे एक मिनट की घड़ी के साथ निकाल सकते हैं लेकिन उनी की शिकायत रहती है कि एक मिनट में कई बार बात पूरी नहीं हो पाती इसलिए हम थोड़ा समय बिना घड़ी के भी देते हैं तो इसलिए कृप्या उस चीज का खयाल रखें कि दर्शक मजबूरन चैनल ना बदल दें आप लोग को सुनने के और ताल ठोके में आज का सवाल ये क्या उत्तर प्रदेश में मजबूरी का नाम कॉंग्रेस है पवन खेड़ा कॉंग्रेस से हमारे साथ हैं जुई सिंग समाजवादी पार्टी से हैं सुदान शुत्र वेदी भारते जन्रता पार्टी से हैं सुदान शुत्र वेदी आप जाना चाहते हैं लास्ट कोमेंट केवल ने आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर वाकई आपको लगता है गठबंदन के बोज से अखिलेश यादव कॉंग्रेस का बोज उठाएंगे तो उनकी साइकिल की रफ्तार धीमी हो जाएगी तो आप लोगों को तनाव क्यों हो रहा है जब से गठबंदन होगा आप लोग दर क्यों रहे हैं लगातार अटेक आपका गठबंदन पर क्यों है रोहित जी अगर कोई बीवेक्त उत्तर प्रदेश के वर्तवान चुनावों को देख रहा होगा तो बहुत साफ समझ में आ रहा होगा हम अटेक नहीं कर रहे हैं सबके अटेक के निशाने पर भाजपा है जाहें सपा हो बसपा हो या कॉंग्रेस हो इसका मतलब बहुत साफ है कि सबके सब भाजपा से डर रहे हैं भाजपा किसी से नहीं डर रही है तो गटबंदन खुदी डर से हुगा गटबंदन पहुत बर शुक्रिया सुदानशु त्रुएदी आपका पवन केड़ा एक सवाल बीच में रह गया ये कैसा गटबंदन है जिसमें आप 17 सीटों पर आमने सामने कड़ें देखे साफ लोकल मजबूरियां होती है लोकल इशूस होते हैं लोकल मुद्दे होते हैं लेकिन जो सुधानशु जी ने कहा है उनकी बात से बहुत ज़्यादा सहमत हूँ लोगों का डर दूर करने के लिए हम लोगों को डरने की कोई आवशकतनी हम बखुबी मुकाबला करेंगे भाजपा को नहीं आने देंगे आपने आज की बहस पूरी कर दी सर यह पहला मौका है कि जहां से शुरू इतिबात वहां के खतम हो रही है मैंने शुरू इस बात से किया था खिलेश जादव कह रहे हैं गठबंदन मजबूरी है आप कह रहे हमें अपने आदमी 17 जगा उतारने पड़े वो मजबूरी है याने कि सब कुछ हो रहा है ना सर मजबूरीों में फिर जनता को क्यों कह रहे है कि हम विकास कर रहे हैं हम तो कमाल कर दे गया है और इनके तमाम लोगों के मुद्दा क्या है अरे अगठ बंदन क्यों हो गया आरे साब आप अपना काम करिये प्रचार करिये अगर कर सकते हैं नहीं आ रहे आपके रोड शो में लोग हमें मालूम है कल क्या हाल हो तुए अमिट शाह साब के रोड शो में टीवी चैनल्स पर दिखाने में बड़ा मुश्किल हो रहा था लोग ही नहीं थे हमारे मंच गिरे जा रहे हैं क्योंकि मंच उपर भी इतनी भीड़े इनके रोड शो पर भीड नहीं है अब रोड ही रोड रह जाएगा साब शो इनका समाप्त हो रहा है चलिए आपने मंच गिरने की बात देखे रोही जी मुझे आपकी आवाज नहीं यहां तक पहुंची नहीं आवाज लेकिन प्रश्ट नापका कोई हो मैं उससे मिलता जुकता अपने उपर लेके मैं उत्तर दे रहा हूं पवन खेला जी ने अभी कहा जब आपने कहा कि 17 सीटों पे गड़बंधन आमने गड मजबूरी है तो इस तरह की लोकल मजबूरियां बहुत सारी है वहाँ पर पवन खेला जी बताइए आप यह जो उत्तर प्रदेश में कानून विवस्था इतनी खराब है सब तरफ हाकार बचा हुआ इसको कैसे गले लगाएंगे आप अगलेश की नागामी को आप कैसे कैस जनता को पूछेंगे नहीं तो आपके लिए जनता जांती है जोही जी जी जोही जी समय खत्म हो गया है समय खत्म हो गया है मैं आपको शायद और मौका दे देता आपके गटबंदन के साथ ही काफी बात कह चुके हैं पूरी चलते चलते केवल इतना कह रहा हूं कि इलावाद में जो कुछ हुआ मंच से डिंपल यादव जो कह रही थी लोगों से आप ये कहके डिफेंड करती र सवाल का जवाद में आपके ट्विटर हैंडल से ही जवाब पढ़के आपका जवाब बताया आपके लिखा मैं वहीं पर मौझूर थी ऐसा कुछ नहीं हुआ और जनता खुद तैय कर लेगी उसको वोड देना है गट बंदन को देना है या नहीं देना है बहूत बहुत शुक्रिया आप चारों का एस ताल टोके का इस सबनने के लिए